अलेकुम सलाम करना सुन्नत है जवाब देना वाजिव है मगर मसला आप लोगा मोडरांग खुद मुफ्ती है एक भी जवाब दे जातो काफी है हाँ मगर पूरे दिये तो गुना तो नहीं होता न हर एक को अलेदा अलेदा सवाब में बिसमिल्हर्मानिवर्हीम अल्मदुल्ल्ही जबार वसलात वसल्याम आला रसूलिह लमध़्ार वाला आलिह अतहर वास्حाब भीर उल्याम्दुम्न वेमिल्कर याम्ल्करार of God वैंदू इनना मिन बैयान लाट सिहरा आओ कमा काल भुझ लाट सिबरों हमारे हदरत मौलाना मुफ्ती ऐयूब सहाब गासमी दामन पर गातु हूँ नाजिम मदर्स हाजा इसी तरह मुफ्ती जहीर सहाब दीगर असातिजा एक्राम तलबा ए इजाम अल्लाह रुब लजज़त का हम सुपर बे पना फदल करम और इहसान हुआ कि उसने हमें इमान और इसलाम की दौलत से माला माल फरमाया और सरकार दो आलम सुप कह दो सल्लालाह ओ लिए सल्म की उम्मत में पैदा फरमाया और अल्लह तहला की बेश्मार अंगिनत रुखानी और मादी निमतों में से हमें ये निमत इसमा अता फरमाई के असरी तालीम के मुकाबले में दीनी तालीम वही वाली तालीम में मस्रूफ मुश्गूल कर दिया ये अल्लह रखुल अर्ष्जत का हम पर बहुत बड़ा फद्ल करम और इहसान है हमारी तालीम के अहमियत क्या है आज के इस मसाबिके का दूसरा उन्वान था गर्चे के उस उन्वान को उसकी उस पर शदीद मेहनत की हुझे से शायद तलबा ने उससे लिया लिया है और जिन तलबा ने लिया है काफी मेहनत भी की है तो वो एक उन्वान नहीं था बलके तीन अनाविन थे उसमें तालीम तबलीग और तद्किया था तो उसकी कई वज़वात थी तालीम में तो हम लगे हुए हैं तबलीग बाद में देखेंगे तद्किये पर तद्किये से पहले बोलना भी मुनासिब दी है लियाद उसको क्या करो छोड़ दो लेकिन जिन तलबा ने खिसा लिया था उनकी जो तख्रियरे थी उनके मवास से हम जिस चीज़ में मुश्बूर और मुश्रूफ है उसकी एहनियत और फदीलत का अंदाजा हमें अच्छी तरह लग चुका है बस दुआ यह है कि अल्लह तादमें हयाद इसी महनत में हमें मसरूफ और मजबूर कर दे आमीन इस मौके पर आप हज़राद ने बंदे नाचीज को अपने इस खुब्सूरत और हसीन मुकाबले मुसाबिके में शरीक किया मैं भी आप हज़राद का मंदून और मश्कूर हूँ और रसे मुक्ति साथ का फोन आया तो सादा समझ कर मैं यहां पर शरीक हो गया अल्लह पहला हमस्द की हाज़री को खुबूल और मुदूल फर्माएं और हमारे इस मुसाबिके को बामस्द बनाएं इस मुके पर उफ्ति साथ ने हुकम दिया एक दो हकम बनने का फिर उसके बाद हुकम हुआ तासुराद पेश करने का तासुराद क्या पेश कर सकते हैं जब से हम लोग आपको देख रहे थे अब आप हमको देखेंगे कि ये नंबराद डानने वानों में ये काविलियत थी या नहीं थी नंबराद डानने थी वो तासुराद से अंदाजा हो जाता है तलापा बड़े जहीन होते हैं और रुश्यार भी होते हैं इनके दिल और दिमाद में वो चीज़ें आती हैं बसावका फरिष्टों के जहें में भी आती हैं आप लोग शायद असानापूरी दूसरे जुमिले से करने के लिए जा रहे हैं तो आप हमारे तास्वराद को वो नजल से मत देखिएं और मैं तो इसकाबिल नहीं हूँ बस अल्लाप अबन फर्मा लिया तो आदिर हो गया आपके असातेदा और सरपरस्त तालिमी सरपरस्तों ने आप पर काफी महनत की है तो इस मौके पर एहतर चंद मारुजाद और बुजारिशाद जुम्मेदारों की खिदमत में भी और तलबा की खिदमत में भी रखना चाहता है अगर पसंद आये तो खुबूल कर लो पसंद दिया तो कोई बात नहीं जुम्मेदारों के फिर ज़रा बात निकला पहली बात तो यह है कि आप लोगों ने जो तक्रीरें पेश्टी है हकी बात यह है कि आपने अपनी केपेसिटी और सलाहियत अपनी उमर से ज्यादा अच्छा मुझारा पेश्टिया है और कल्बी दुआ यह है कि आपको फियोचर में मुस्तरूबिल में अपने जमाने का खतीब वाइज अजीम मुकर्रिब और दावी बना दे असल चीज़ दौा है महनत के साथ साथ हमेशा दौा करना दौा करने में पैसे तो नहीं लगते ना पैसे लगते क्या है पैसे तो नहीं लगते और दौा खुर्य मुस्तकिल अबादत है गरते के दौा में आप दीन तो दीन दुनिया मी माँगो तबीब वो अबादत की ही में लाजिल और शाभी है और दौाओं मुखुल इबादा 40 अधित में हम पड़े भी पड़े तो दौा करते रहना चाहिए और दौा का असर इंदेगी में कभी भी जाहिर हो सकता है कभी भी जाहिर हो सकता है दौा का असर हो सकता है अभी हम दौा मांगे तो अभी तो आप फतीर आजम तो नहीं बन सकते मुफ्ती आजम तो नहीं बन सकते मुकरिद आजम तो नहीं बन सकते अपने इलागें के मश्यूर और मारूस बेपाख मुकरिद तो नहीं बन सकते दुआ करो वो वक्त आएगा आपकी उमर में कि आपकी डुआएं इंशालला रंग लाइंगी लाइंग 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 तो बड़ा अच्छा वकाविला आपने प्रेश की आपकी तक्रीरे पहली बात तो ये कि मवाद से लब्रेश थी भरबूर थी वक्त कम था तो उसमें दर्या को कूजे में कितना समाख कितना डाल सकते ज्यादा उतना भरबूर कोशिश तो आप लोगों ने किया है और दूसरी बात ये है कि मेहनद भी आपने अच्छी की तक्रीरे भी आपको अच्छी तरह से याद थी यादाश्त आपकी मिमोरी भी मजबूत है एक दो तलाबा के अलावा किसी ने अपने अन्फास को दोहराया ली और उनकी गाड़ी बीच में कहीं पर रुकी नी और इस्पिट ब्रेकर का शिकार नहीं हुई बस इस्प्रेश गाड़ी थी समझ लीटी उसके अलावा चन्द बाते मैं आपदास से कहना चाहता हूँ इसके उपर आप अमल करेंगे तो इंशाल्ला आपकी तख्रीयों को ये चीजें अवर भी चार पांच छे चांग लगा सकती हैं एक तो तकरीर में जेरो बं होना चाहिए बंक का मतलब हमसे लो बंग नीजी जो आटम बं है जेर के माने नीचे बंक के माने ऊपर जेरो बंक होना का मतलब ये है नशेभ उ फरास ओ जो जिम्ले गरम हो उस वक्करेश को घरम होना चाहिए और जो जुमले थंडे हो तो सोक्त मुकरिद को थंडा होना चाहिए यह दिनके एक साथ रेस गाड़ी को रेस कर रहे हैं कर रहे हो पिर इंजल भीट होके गाड़ी कराव हो सकती नहीं हो सकती और फजया दिनके तो धुड़ा अपनी तक्रीर में नजब और फराज जेरोबन पैदा की दिये और दूसरी बात यह है कि हम तसन्नो और तकल्फ से दूर रहना हो हमारा जो अपना अंदाज होना उसमें तसन्नो ना हो तकल्फ ना हो तसन्नो और तकल्फ का मतलब अगर आपको समझे ना है तो अभी ये मुकाबिले के बाद आप दर्स में बैठेंगे तो अपने अपने असातिजा से आज समझे लिए मुक्तसर ये है कि हमारा अपना अंदाज बनावटी ना हो वो फित्री अंदाज वो जो खुदरत ने हमें बख्षा है किसी की नकल ना हो दोसरों का इस्टाइल ना हो और अंदाज बरजस्ता होना चाहिए साम में वाले को ये महसुस होना चाहिए कि ये बन्दा जो गुस्तबू कर रहा है बनावटी नहीं है मसनुई नहीं है बलके ये फित्री है ये बात अपने दिल से कर रहा है अपने मन से कर रहा है ये महसुस होना चाहिए आपकी खैरखाईी का असर महसूस होना चाहिए सामई पर, लोगों पर तो थोड़ा इस से परेश की लिए तसन्म और तकल्म से तीज़ी बात यह है कि जो कमी मुझे देखी गे भी वो है सलासत की किसकी? सलासत की आपके इम्तिहान के परचों में आता होना सवाल सलीस तरजमा कीजिये वो आता नहीं आता हो लेकिन आप लोगों कभी अपने असादिजा से पूछे हजरत ये सलीस का मतलब क्या है? अच्छा बस अवकार मुंतेई पैसे होते हैं कई पढ़ लिए, सवाल बनाने का अंदास कई देख लिए सलीस बोलिए था उसमें वो भी डाल देखे, सलीस बोलिए खुद उनकों भी पता नहीं होता कि ये सलीस क्या चीज़ है कई देख लिए इतमिनान बखश लिख दिए इतमिनान बखश उसका मतलब और मखूम मुंते हिंकों भी नहीं मालूँ तो ये तालिब इल्म वही होता है जो हिदी की चिंदी कर रहता है पूरे हर चीज के पार्ट क्या करता खोल लेता अलग अलग कर रहता उसको भी बोलते तालिब इल्म तो सलासत पहला की लिए अपनी जुबानों में हो सकता है वक्त की तिल्लत की वज़े से आप हज़रा की जुबाने तेज चल रही थी ताके मौाद ज्यादा से ज्यादा पेश किया जा सके हकम हज़राद को मुदास्र किया जा सके और नम्गराद को हासिल किया जा सके और इस मैलान को मारा जा सके अब की बार जान उठा लिया जा सके ये जहनों ने होता ने को भी तो इसके वजाए अपनी जुआनों में थोड़ी से सलासत पहला की जिए सलासत पहला करने के लिए आप बड़े मुकर्रीन जो होते हैं अपने जमाने के मुशूर वाइजीन और खुतवा हज़राग की तक्रीरे आप सुनिए यहां नहीं आप तो आपको फोन नहीं लिया जाता घरों पे के विचे ले तक्रीहन आपके हाथों में फोन आ गया तो एक तो फोन के खरी वक जाना नहीं चाहिए अगर गए तो तो सही वैदा उड़ाना चाहिए तो उन वाइजीन क्या तक्रीरे सुनिए दिये जैसे मुश्त मौना अंदारी जमिल सावे और दूसरे मुकर्री में और को ने कारी हनीव सावे और इसी दरा एक मरहूम हदर अल्लामा अदुलमजीद नदीम रह्मतुल्ला है मैंने उनकी तक्रीरे खुद सुनी है और उनकी जबान में बला की सलासत देखी है तो उनका अपना एक अलग इस्टाइड है और बोले का अंदाज बयान है तो जबान में सलासत इतनी ज़्यादा होती है न तो सामई पर उतना ही असर खुब पड़ता है और एक बात ये है अपने अंदर अपने अनवान पर दर्द पैदा की थी ये नहीं कि सिर्फ आप अलफास रट लिए तोते की तरा बटे हुए अलफास को टेंशन में आके बोड़ रहे है आपके चेहरे पर टेंशन दिख रहा है और सामई का, असादेजा का, इस्टेज का पूरा टेंशन जोए जहें के चेहरे पर नुमाया है तो जाहिर वाद है हम सामई को मतास्री कर सकते हैं दावत भी के लिए तो आप सिख रहें ताजिस अपने सामई को, अपने वगात्त को रुटास्री कर सके तो अपने अंदर उस अनवान के तालुब से दर्द पैदा कीजिए आप जो आप बोलने जा रहे हैं मगरीबी तहजीव है मगरीबी तहजीव हमारे लिए हमारी कौन के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए कितनी खतरनाग चीज़ है और इसके कितने खतरनाग नताइज है वो दर्द दिल में पैदा की जिए और उसका असर चहरे पर होना चाहिए देखो, पेट में अगर दर्द हो तो चहरे पर उसका असर दिखाई देता नहीं देता बोलो अच्छा, आप के दिल में खुशी के लड़ो पूट रहे हो तो उसका असर भी चहरे पर दिखाई देता नहीं देता तो वो असर तकलीर करते वक्त होना चाहिए चहरे के ओपर जो तकलीव दे जूले है उसका उसकी तकलीव चहरे पर हो और जो खुशकन जूले हूं उसका असर भी चहरे पर आखों पर भौंपर पर पेशानी के सलवतों पर होना चाहिए नहीं होना चाहिए क्योंकि लहजे तासर भी वर्दाइना हुई अब मैं आप से पूँचा हूँ आप कौन है यह सीरा सारा जुम्ला है आप कौन है आप कौन है अगर मैं आप कौन है देखे रहे आप मेरे भूए उसके उसके निशाना सामने वाला आपके अलफास से जादा चेहरे को बढ़ दो क्या बात है कि बिवर्दाइना हुआ उसके पूछा क्या बात है कि तो यह असर अब इसमें थोड़ा मैं खेर वो तो जुम्लार हदरास से में बात वो खिन्मत पर रखूँगा जो जब तक्रीव करने के लिए आ रहे हैं तो सामई में बिल्कुल करीब करीब होना चाहिए अग्बर और विर्बल का लतीवा किसी वकत जमाने तालीविल में पड़े थे याद आया किसी बात को समझाने के लिए अग्बर ने ये डिरामा रचा था के चुलहा सिलगा कर वो हांडी जो है बहुत पूंचाई पर लगा दिया और आंख बिल्कुल नीचे थी तो उसमें बताया था अग्बर गो के ऐसा कैसा हो सकता है तो जब नीचे हांडी अगर बहुत ज्यादा उपर रख दी जाए तो आग का असर हंडी पर नहीं हो सकता तो इस बात का असर इस पर कैसे होगा तो हम हैं यहां पर तक्रीब करने वाला यहां पर वो जो हंडीया है उतनी दूर पर तो फिर आसर नहीं हो सकता तो कभी हम कहीं पर तक्रीब करने के लिए जाएं ना कभी वी लोगों बेक्त कर लेना चाहिए उनको मानूज कर लेना चाहिए अब मैं देखो मैं आख से हस्के बाद करना आप भी लोग उसकुरा रहे हैं अगर मैं सीदी साथ इक उफ्तव करता बिना मुझा पढ़ा दें हैं नहीं सही बाद ही तो यह असल में वास वह आप पेश करें थे तक्रीर मौणा आतिल साथ कोई पूझे दें के तक्रीर वास में वगरा में क्या परक होता तो मौणा खड़े हो के करें तो तक्रीर बैठ के करें तो वहास लेट के करें तो वसीयत तो वो तक्रीका थोड़ा होता लेकि ऐसा अंदाद अपने अंदर पैदा करना अपना लहजा भी जो है बदना अभी इतिदाई इस्तहर होता है क्या आगे आगे देर होता है क्या इंशालला ये चीज़े हमारे अंदर धीरे धीरे आती रही है अपनी मौबर के साथ साथ इंशालला तो दर्द अपने अंदर पैदा करना जरूरी है एक हमदा भाए गौव में बंदा तक्रीर करने के लिए गा है जोंके लोग बहुत बिचारों को तक्रीरे वाद वाद वरा कम सुने मैं तो हम लोगों मेरी तक्रीर से मुतासिर होगे हमारे लौजवान उलमारे उसके दर्द थे बयान हुआ हम जा रहे थे तो पुझे माण कि तक्रीर करना तो कैसा करना अब वह समझ रहे थे मुझे चोड़ी हो फिर यहां तक्री करोगा पहले वो इक गंटे की तक्रीर आप सवारी में इंडिये साम में एक गंटे की तक्रीर थटता नहीं धटता अद्मी नक्ष्य हैं सब ना तमा खूने जिगर के बेखे अपने अंदर वो खून वो दर्द पहला कर लो वो दर्द जुबान के जरी अलबाव धर्द करके खुद सामने आ जाते हैं मुहबत खुद तुझे सिखा देती है आदाब मुहबत है न तो यह तो असल अपने अंदर पहला है तासुरा के लिगो टाइम है नहीं है हुआ है है तो कभी वो रुख सकता है लेकिन दूसरी बात भी हम उन मुक्रेड़ों में से लिए जो कालर पकड़कर हडा दिया जाए वक्त मानते हैं वक्त में जितना दिया जाता है उससे पहले अपनी जगा छोड़ने की कोशिश करना है बहुत इसी में क्या है इज्जत है यह दौर टेस्टों का नहीं है वंड़ों का है और वंड़े भी कहेंगे वो 50-50 दौर चले गया अब किता कमरा वही टॉंटी-टॉ के लगाना कि इसलिए अपने बच्चे भी आइसीद कर रहे थे और जुमाह के वयानों मेरा ख्याल बदल रहा वह दौर चले रहा एक एक गंड़ा तक्वी सुनने की योटूब पे दो मिनट का गाना जिससे नफ्स को तस्कीन मिलती लोग सुनने के लिए तैयार है तो हमार कि दो वंडे के लूग दो ठाफित महीं लंभी छोड़ी मत बांगा दो क्या दरो को अपना पावन करना जुमाह के लिए लोगों का यह प्तुन करना और दूसरी बात यह है कि अपने मवाद पर लेके जुमाह में लोगों को अपना पावन करने के लिए चलना जैसे आप हदरत इब्राहिम लिएसलाम का वाक्या ले लिए एक जुमा एक तिस दूसरी जुमा दूसरी तिस और लोगों को अपनी ग्रिफ्त में रखना कि भी यह वाक्या यह इदर बयान किया गया इन्शालला आइंदा जुमा इसे आगे बयान किया देगा अब आखकल मदारिश से माशालला जग्यद हुफास जग्यद अलमा पैदा हो रही है लेगिन इस जीज़ी कमी है मुफकिरीन पैदा नहीं हो रही है कि आप लोग समझें मुफकिरीन का मतलब है अरे मैं हसी मजाती बात नहीं कर रहा हूं मुफकिर किसका लतब है आपको किसे बड़े आलिम के आगे बेजे मुफकिरीन का लतब याद है आपको मुफकिरीन के लतब है आपको मुफकिरीन का लतब ये है आप अपना एक नजरिया मुदल्ल और ठोस रखने वाले बने और अपनी एक फिकर जमाने वो दे सके आप ये चीज़ आपके अंगर होना चाहिए मबाद आपने मेहनत की मुफकिरीन किताबों का मुदल्ल किया और इसको आपने तरदीद दिया आप पादिले दाज है शाबाज है अल्ला आपको तरफ्टी अपा गरुआ है लेकिन किताबों से हटकर और उटकर आपको सुझना चा आपने अपने आसपास मगरीवी तहजीद जो सहर उपर रही है उसको आपने नहीं देखा यही वजह है कि आपके अनावी में मगरीवी तहजीद का पोसमास्तम तो किया गया लेकिन जैसा पोसमास्तम किया जाना चाहिए था और जैसा उसका आपरेशन किया जाना चाहिए लेकिन मन्ना खेली में नहीं भया मगरिवी तह्जीर मन्ना खेली के अकराब के अकराब को अपना आपके खांदान में क्या कर रही है उसके क्या बुरे डिटाई जो रहे है खाने पीने के तरीकों में रहन सहर के तरीकों में तक्रीबात में दावतों में मगरीबी तहजीर कितनी दाखिल हो गई घुस गई अंदर आ गई यह नहीं देखिया बर्ट रिटे के उन्वान पर किसी नहीं वोला यह जिए हमारे नौजवाइनों में हमारे छोटे छोटे बच्चों में हमारे घुरों के अंदर दाखिल हो गई तो जब आप अपने फिकर आपने इससे अगर आप गोर करते तो यह चीज़ें चन्द चीज़ें आप दाखिल कर सकते थे यह अपना नज़रिया अपनी एक फिकर तो आप मुफकिर भी बनेंगे ने बनेंगे अस्थाबु राय ने चीज़ करें यह आप बनेंगे हर आदमी अस्थाबु राय में चीँफाद राय ने की फिकरिकर की जाए नहीं कभी-कभी अपने अपनी बच्छीयों से कहता हू고 हमारा उसा कोई भरोसा भी नहीं कब हमारे दुमाने से जो है अजीज तलबा के वज़ाए अजीज तालिबात निकल जाए तो अगर निकल भी गया माफ करना आप लो क्योंकि तकरीबन जब से फारिब हुआ बीश साल से बस तालिबात ही के दर्मियान काम कर रहा हूँ मैं इससे पहले मुष्टि साथ से मुलाता थी तो लटीबा तुनाया था वही काम करते करते रड़गियों में आउड़ों में आसर में हाल कैसा होता बलतो एक शहजदादे का लटीबा है अब शहजदादा तो शहजदादा है उसको क्या मिहनत करना क्या खाना क्या प्यूम्द आईशु आराम के दिज़े की हमें शह महल में शहजदादियों के साथ रहता था हमेशे शहजदादियों के साथ रहना इसने फार ने एक भन्ister elephant साथ निकल आया तो पूरी शहजदादियां बाहर आ देए और चीपने लगी शेर के बच्चे को बकरियों के दरेम्यान छोड़ दिया जाता है तो शेर का बच्चा भी क्या बन जाता है बकरी बन जाता है सोहबत का असर बढ़ता है है ने बढ़ता है सोहबत का असर और तुखम की तासीर कभी नहीं जाती ये कहावत आपने सुरी नहीं सुरी सोहबत का असर और तुखम की तासीर कभी नहीं जाती अच्छा बात में बात याद आ गई ये कोरे खका माने में तासीर रहे थे जब तक चले ने वोड़े उर्तिसा आज कर ये भी अलमा का जहन बन गया तलाबा का जहन तो पहले जिसे भारी भर कौम तसीव बजीव अलवाद जुम्ले इस्तेमाल करे लोग हमको अलमा सुनुचते क्या सुनुचते बहुत बड़ा सलाए सलास्त और बलागत वो नहीं है जो सामने वाले को समझ में आए उसी का नाम सलास्त है उसी का नाम बलागत है ने तो क्या होता वई इससे बहले बोला नहीं बोला नहीं तकातुर अमतार हो जाता क्या हो जाता तकातुर अमतार का लटीवा यान है लखनों की उर्दों बड़ी फसी है ये भी आप लोगों को मालू है लखनों की उर्दों बहुत बड़ी फसी है युपी बादे इदर आया थी ना हिदराबाद थोड़ी दिनों तो परेशान हो जा तो के लबातर यहां के लबातर वातर था क का लेज़ा पिलकुन अलगए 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 ऐस आठी sudah आजा व a अब है अभाषि और मुलाजर के बूचा चैय क्या क्या है यही चैंग में हो अरहे ये हॉट क्या चीज़ है नहीं समझ मैं पher दूसरे में बुलाया क्या यही चारव मिनार है हॉट फिर तीसरे हेवरादी के बीड़ाया क्या यही čार मिनार है जी हाँ यही चार मिनार है उसको जब समर्जम में आया किFormnel है वाई मैं इससे पहले दो आदमीव से पूछा क्या यही नार है वो how बोले और आथ जी हाँ बोले जीहां तो समझ में आ गया लिए हो क्या चीज़ है तो हैदरवादी बोला देवर साब बात ऐसी है यहां पर जो तालिम्यापता है ना वो लोग जीहां के बजाए हो कहते हैं तो बलट के कोशा किया आप भी तालिम्यापता हैं तो बोला हो समझारी बात तो ततात दोर्य हमतार होया था भी और दियाती मिलने के लिए गया कि जी लगनवी से उसको भी पसाद बलावत का वो था उसको दिल जस्थी यह वह पांगे गया तो तो वो दियादी मिलने के लिए गया तो सायब पूझे इन साल आपकी किस्ते जार में तकातुरे अंतार हुआ क्या तकातुरे अंतार का मतलब क्या है बारीश हुई क्या और किस्ते जार का मतलब खेत में खेत में बरसात हुई क्या इस साल यह पूछना था तो दियादी जैसे यह वो सना रहे हैं या तिलावत चल भी, फुरान में जिस की वो यह वापस विले गाया हिसा भी आम अलफास का, आम अलफास का इस्तेमाल करना अपने बयानों में लेकिन भूंडे अलफास का भोला अंदाज इस किया निकरना आम अलवाज इस्तेमाल बरजस ता अपना लहजा इस्तेमाल कीजिया तो अपनी फिकर अपनी सोच अपनी एक राएं ये आप पैदा कीजिए हाँ तो बात दो चले कि मैं अपनी बच्चियों से कहता हूं हमेशा कि अपना चबाओ दूसरों का चबाया हुआ मत चबाओ समझ रहें जूमने का बनलब अपना चबाओ दूसरों का चबाया हुआ मत चबाओ खुद अपने दात मजबूत होगे ना दूसरों के आप कब तक चबाएंगे कब तक जो है मा निवाले बना कर देंते रहेंगी अपना चबाना सीखो अपना मावाद तयार करो और एक दो बाते और मज़ीद रह गए कि इसमें जितने भी बच्चे थे माशाआलला अच्छी तख्री ने पेश की अब उसके बात इनाम मिलना नहीं मिलना ये तो उपर वाले की वाद है ना मैं हाँ इतना तो हकम हज़राद तो बहाजियत हकम मैं तो ये कह सकता हूँ कि हर बच्चा कमों बेश इस वाद का हखदार है कि उससे इनाम दिया जाना भी बढ़ी अच्छी तक्री ने पेश की है बच्चों ने शायद हम हकम हज़राद भी मैं तो महाणा ये वारे में नहीं बोल सकता अगर मैं भी चरीब होता आपके मुकाबिले में तो जीत नहीं पाता था हार जाता था इतनी अच्छी तक्री ने आपने पेश की है लेकिन मुकाबिले का मकस्द भी समझना चाहिए हम अपनी जिंदगियों में सामने टार्गेट नहीं रखते अपना हदख नहीं रखते अपना इक निशाना नहीं रखते इसलिए क्या हो जाते परेशान हो जाए मुकाबिले का मकस्द क्या है वहीं कोई बोल सकते मुकाबिले का मकस्द क्या है बोलो भी जी मुकाबिले का मकस्द हराना अब काबिले तारीब तो है सुप में हिम्मत करके जवाब दिये और कोई बोलो जी माशालला मुकाबिले का मकस्द इन्याम हासिल करना नहीं है मुकाबिले का मकस्द है अपने अंदर सलाहियत पैदा करना और मदर्से वाले जो आपकी अंजुमन इसलाफ बयान गायम किये हैं उआपके बयान की इसलाफ के लिए गायम की तो आपने आपने मिहनत किया, तक्रीर तैयार की आपने यहाँ पर पेश की तक अपनी तक्रीर पेश कर दी आप इनाम पादे, आप मस्द में तामियाब हो गए फिर उसके बाद वो जो किताबों की शकल में इनाम मिलना है वो दूसरे नंबर की वाद है, पहले नंबर की वाद नहीं है और जिसे इनाम मिलिया वो भी गुरूर तकबूर का शिकार नहो वो अल्ला के सामें सर्बस्जूद हो कहीं ऐसा नहों कि गुरूर तकबूर का शिकार हो जाए और भी अल्ला ताला की तरफ से उपर लानत बरसे मुतकबिर अल्ला ताला को बसनी वो जमीन पर दे मारा जाता है तो अपने अंदर कभी भी यह गुर बच्चे हाल जाता है ना वो समझ जाते है लेकिन जो बच्चे जीतते हैं जो बच्चे इनामाद हासिल करते हैं जो बच्चे founding प्रजे बरा आ जाते हैं उनको समनना और उन्हें अपने आपको समानना बहुत मुश्किल होता है बहुत मुश्किल होता है कही ऐसे बच्चे जो अपने जमाने तालीब इल्मी में इनामाद पाने वाले फराख़त के बाद किसी काम के नहीं रहे और जो बच्चे अपने जमाने तालीब इल्मी में कुछ जहन समझे जाने वाले अवस्त दर्जे के समझे जाने वाले कभी अपने वज़से के अंदर नाम ना कमाने वाले लेकिन जब वो फारिख हुए तो ला ने उनसे बहुत बड़ा काम लिया है अपने दीन का तो यही बात है गुरूर और तकब्र अल्ला ताला को बसंदी ही है कि बियाई मेरी चादर है अल्ला फरमाते है जो इस चादर को उड़ना चाहता है अल्ला ताला उस चादर को खीच ले मन तकब्रा वज़ा ला मिता दो अपनी हस्ती को गर बलंद मरतबा चाहते हो दाना खात में मिलकर गुले गुलसार हो जाता है है ना वही है तो अपने अंदर तबाजों पैदा करने और अगर हार गए तो अल्ला माइ खबाल गए दूसरा शेख खुलो नहीं है नाउमीद बाद अपने कश्वीलां से जरा नम हो तो ये मिल्टी बड़ी जर्खे थे साथ एक और शेख भी है ना परखोल जमाना उडान देखता है जमीन पर बैठके क्या आसमान देखता है राहत इंदुरी या राहत इंदुरी को आप लोग सुने कभी जे सुने भी तो नहीं बोलें गया क्योंकि मुल्सावान सांदर बैठे हुए कभ सुनदा रहे इदर आपने वहाद देखता है राहत इंदुरी वो क्रोना का शिकार होके दुनिया से सुन दुसर होगत जंदन नसीब परमाए अशार बड़ अच्छा है राहत इंदुरी के अशार में थोड़ी अनानियत है अऊ वो अनानियत होना चाहिए नी वोना चाहिए दूसरा मौज़ू है लेकिन अनानियत है असके अशार आप सुनो तो बता चले जा कि अशार बड़ी अनानियत है ऐसे एक शेर मुझे याद आ गया तूफानों पर वार करो साहलाबों का मुकाहिला करो मल्लाहूं का चक्कर छोड़ो तैर कर दर्या पार करो वो मेरे कासे को खरीदना चाहता था कासा समझते हैं कासा जी कासा उस प्याले को कहते हैं जो फकीर की आप में होता है वो मेरे कासे को खरीदना चाहता था मैं ही उसके ताज की कीमत लगा कर आ रहा है ये अचार की कोड़ी अनाई है तो शायरों को भी सुनना चाहिए एखतीद के ओपास अशार का जखीरा होना चाहिए तो मुकाबले का मुकस्त अजीज सलवा कभी इनाम हासिल करना थी इनाम अगर नहीं पाया आप कभी दुखी होने की जरुष नहीं है जितने में आपका और जो लोग इनाम पागए वो गुरूर और तकबूर भी ना करें ये तो चन्व बाते थी जो आप अज़राग की खिदमत में तलवा याजीज की खिदमत में और चन्व बाते जुमेदारों की खिदमत में इस खाविज तो नहीं है कि मैं कहसे बूँ अगर इजादत हो तो मुफिसा पर सोचे बोड़ों कि अच्विसा क्या है पहली बात यहां पर जब मैं दाफिल वा माशालला मदरसे को देखकर हर वक्त तो खुशी होती है मौका मिल गया खुशी के इजहार का तो उसका इजहार भी करना चाहिए कि यहां की ताइम, तर्वियत, असादिजा की महनत, वो तवज्जो, सब खाबिले, तारीफे दुआ है अल्ला रखुल अच्वल से कि अल्ला इस्ते पामत की तोफिख अता फरमाए और ये इदारा यूही फूलता, फलता रहे, दीन दूनी, राजचोटनी तरफ्टी होती रहे, आमिल तो गोल गई पहले के वोगा एक और इससे पहले भी इतिफाप हुआ था, उसके मुकाबिले में थोड़ी चीज़े, अपडेट्स डेटने में है मुलियों की यही परेशानी होती कि अपने अंदर अपडेट नहीं होना चाहते हो, अपडेट होना मंगर शरियत के हुदूर, नहीं बोले के वुस्तिताव है थे अपडेट होना होनके अपडेट होने चले गए, दाड़ी लंबीती सो छोटी कर दिए, पुरता का जमा उता यह बिटनी चंद चीजों में, इससे पहले यहां पर गंधी लगाई जाती थी, उसके वजाए क्या है, अब यह लाइटों का सिस्टम मैं यहां पहली मरता देगा, बड़ा अच्छा है यह भी, मैं भी अपने इदारों में इंशाल्ला यह सिस्टम रखूंगा, यह बड़ यह बनी, इनकिलावी आलिम बनी, और एक उदारीच यह है कि यह जो तक्रियों का मुकाविला हो रहा है, मुकाविले हो रहे हैं, मुकाविला नहीं होता, यहां पर क्या होते हैं, मुकाविले होते हैं, और आपके असादद आपको हमेशा टेंशन में रखते हैं, एक मुका भच्षों को तुम शुब नहीं रिखेंगे तो बच्चे क्या Sutнов Agora बच्चे क्ये से हुआ जिनकी गई से कि नहीं को ő खंबे पे चड़ना उतरना चड़ना उतरना बस को इसका जबत पड़िए उन्हों कुत्ते की दुम दे लिए इसको सीड़ी करो लो कुत्ते की दुम सीड़ी होती इन्सान से आगे कोई बढ़ सकता अश्रभल मख्लुगा रहे बनने पर आए तो अश्रभल मख्लुगा बिगड़ने पर आए लकद गड़ना इन्सान फी अहसनी तक्वीन फरिश्टा बन जाए फरिश्टों से भी आगे आगे आज़ स्थर अल्ला लिए शब्मेराज में जिब्रेईल अमीन सेदल मलाइका वही के वही रहे और अगर इन्सान उदरने वरा जाए तो आगे क्या फरमाया गया लकद गलगना इन्सान फी अहसनी तक्वीन तुम्मा रददनावू अस्वल साफिली अस्वला साफिली हुआता इन्सान तो किदर चली जिवाती क्या च जी आगे मुकाविले यहां पर चल रहे हमेशा तो एक आदा मुकाविला इसा रखना चाहिए मेरी अपनी राए है बगजस्ता मुकाविला हो बच्चों को ज्यादा टेंड लिया लिए दो दिन का टेंड लिया जाए और उन्वान या तो आप रखा जाए या कोई खास उन लगा कल्मे की एहमियत ऐसा और बच्चों को उतना तख्रीर दिखने कि लिए दी जाए नायाद करने का मुकाविला जाए उटके बरजस्ता अपने अल्वाग में उनको फो अदसमिनेंट का लिए पांच मिट के बजाए 10 मिट का बच्चे को जोड़ा खुलने का भी मुका तद्रीर के बजाए उनको थोड़ा खिताबत वार्श के ऊपर इस तरह वह बच्चे और बीच्छे अंदाग में खुल सकते हैं तद्रीरों में इसा किया जा सकता है तहरी में इसा किया जाता है उसी आप जो है उनको कादस दे करके और्वान दे करके वह आपकर हम लोग ऐसा में जब बूलते रहेंगे तो और अपनी मापी जमीर को लोगों के सामें जाहिव करने की इंशाल्ला आतब पढ़ें दार्व में मुक्तलिव अंजुमन होते हैं एक गुरूब का बंदे नाची जुम्मेदा था तो जट्किया के मुस्ती शामजी सावाजियां अब्द्ब करना सीखा तो मैं प्रेशन होगा भी मेरी वज़े से यह तक्रीफ करना ना सके उनकी तक्रीफ तो यूटूब में नोजवान आजिवे दिए और याद करो आपके अर्जुमन में मैं था एक वह तक्रीर याद नहीं करा तो सुबह से लेके शाम तक क्या करें अपने अलबा वड़े खाना थे खाने में क्या थे वहीं बोल दो आप तो इससे भी जो है अपने डर और खौक निकल लियाता है और बोलने की आदब भी बढ़िया तो यह एक मुकाबले का अंदा ऐसा भी अप्यार किया आए सकता है और इसी तरह तक्रीर करने कर एक मुकाबिला है वैसे यहां तो बच्चे बाशूर बच्चे ने बड़े थे शोवे आलिमित के तलाबा वैसे ही बड़े शुखूर वाले होते नहीं बड़ अच्छे अंदास में बच्चे खामुश तो बैठे लेकिन जैसा सुनना चाहिए था तक्रीर वैसी आपने नहीं सुन रहे हैं आप तक करने वालों को नहीं तुने वेसा तो इसलिए बदो जोश भी है टख्टी करने वाले दाप समोया कि बगोचीना चाहिए सामें वाले की होसला अजाई करना चाहिए नहीं करते क्यों होगर हम अजाई करें उसकी तफिर अच्छी हो जाती ही ना मुस्टू मिलता है इसलिए क्या खरत नजर अन्दास कर तो जा बच्चे गौर से नहीं सुनते अवादे जाई करते हैं वहां के लिए मैं ये फार्मोला देता हूँ अगर ये फार्मोला है यहां के भंचे फिर य가 सार्मोला की साइता हु कि एक दोered जुमले निकाल कर रखे ना और ऐसे वक्त कोशना के वे ये जुमला किस बच्छेकी तकरी मे था ये जुमला या ये आय की या या हदीश किस बच्छेकी तकरी मे था उटके आप तो ये तो बहुत गौर्ष से सन्ना पड़ता नहीं? लगा दिये दोलों को हौर्ष से सप्रास बना के अब हम लोगा दोलों सुनों ही बहुत अच्छाइब दियुस पॉटाई जबिये उसके साथ थोड़ा आपको भी काम पर लगा दिये तो कैसा रिखना आइसा करके बोलो अच्छा रहा था आपके असाद जानी ताहिद कर रहे हैं इंचालों क्या बोले बोले यह अवर्फुल होना बोले क्या बोले जबर्दस से ताहिद कर रहा हूँ बस यह चंड बाते थी जो मैं इंङो कलम बन बन कर लिया क्या ड़्य था इंद्व में आता कलम बन कीot कि सवाल पढ़ने के बाद क्या करना खलम बन करना बन आगे बोच्छों दिए क्या बनना कलम बन Klish तो यहां मैं तलम बंद कर लिया है अब क्या करता हूँ अपनी जुबान को बंद कर लियता हूँ दौा है कि अल्लाख दाला से अल्लाख दाला आज के हमारे इस मुसाबशे को बहाँ मस्त बनाए कामियाद बनाए कुभूल फरमाए वाफर दावान